यवतमाल के पांढरकवड़ा तालुके में रात को एक घर में घुसकर मारपीट करने वाले आरोपी को पांढरकवड़ा पुलिस सुरक्षा मुहैया कर रही है। इतना ही नहीं, आरोपी दृढ़ निश्चयी है और जल्दबाजी में की गई कार्रवाई को लेकर लगातार धमकी दे रहा है। फिरियादी बेबी फरीदा अब्दुल बशीर अब गंभीर हालत में है और उसने फिर से पुलिस अधीक्षक से न्याय की गुहार लगाई है।
यवतमाल की रहने वाली बेबी फरीदा का पांढरकवड़ा तालुका के धारना गांव में एक खेत है। इस क्षेत्र में उन्होंने अपने खर्चे पर ताजुद्दीन बाबा की दरगाह का निर्माण कराया है। घर खेत में होने के कारण बच्चे भी यहीं रहते हैं। 6 जनवरी 2022 को आरोपी प्रणय बल्कि, रेणुका बल्कि, नत्थूजी बल्कि और चार अन्य ने रात 11 बजे घर में घुसकर बेबी की पिटाई की। इतना ही नहीं, उसने रास्ते में घर का दरवाजा भी बंद कर लिया। इस बीच जब बेबी ने घटना की जानकारी पांढरकवड़ा पुलिस को दी तो पीएसआई मोहल्ले रात में मौके पर पहुंचे और निरीक्षण किया। अगले दिन वह थाने आए और शिकायत दर्ज कराने को कहा। सुबह दरगाह का निरीक्षण करते समय दान पेटी भी टूटी हुई अवस्था में थी। हालांकि पुलिस ने चोरी की रिपोर्ट दर्ज नहीं की। बेबी ने शिकायत की कि आरोपी को सिर्फ एक सौ उनचास की नोटिस देकर मामले को दबा दिया गया। इसके बाद न्याय के अभाव में बेबी ने पुलिस अधीक्षक को बयान दिया, लेकिन कोई ठोस कार्रवाई नहीं हुई। बेबी ने फिर से पुलिस अधीक्षक से ठोस कार्रवाई करने की मांग की है, क्योंकि उसने रात में घर में घुसकर दान पेटी तोड़कर पैसे की चोरी करने के बाद ही निवारक कार्रवाई की। बेबी फरीदा अब्दुल बशीर ने कुछ आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है, क्योंकि उनकी जान को खतरा है, क्योंकि वे आपराधिक प्रवृत्ति के हैं। आरोपी के पिता इस दरगाह के ट्रस्टी है। अब आरोपी इस दरगाह के कामकाज में दखल देने की कोशिश कर रहा है। पिछले दो साल में पाँच से छह बार आरोपी दरगाह आए और धूल फाँक दी। इस संबंध में शिकायत भी की गई है। हालांकि पुलिस के ठोस कार्रवाई नहीं होने से आरोपी का मनोबल बढ़ा है और बेबी ने पुलिस अधीक्षक से नियमानुसार कार्रवाई करने की मांग की है।
मेरा नाम बेबी फरीदा अब्दुल बशीर शेख, मैं रहने वाली धारना की हूँ। कुछ साल पहले मेरे आदमी का इंतकाल हो गया। मेरी खेती नेशनल हाईवे रोड पर है। उस खेत में ताजुद्दीन बाबा का दरबार है। छः जनवरी को छः जनवरी 2022 को प्रणय बल्कि, रेणुका बल्कि, नत्थू जी बल्कि और चार पांच लोग रात में ग्यारह बजे आए, मुझे मार ठोक किए और मेरा दरवाज़ा बाहर से बंद करके चले गए। मैंने इसकी सूचना पांढरकवड़ा पुलिस में दी। रात में पुलिस वाले आकर, महले साहब आकर मेरा दरवाज़ा खोले और मुझे कल आकर रिपोर्ट देने के लिए कहा। दूसरे दिन सवेरे मैं चिराग बत्ती करने के लिए जब दरबार में पहुंची तो वहाँ देखा दान पेटी फूटी थी। मैंने पुलिस वालों को बताया कि साहब दान पेटी भी फूटी है, तो पुलिस वालों ने मेरा रिपोर्ट लेने से इनकार कर दिए। आठ तारीख को मैंने एसपी साहब को बाय पोस्ट रिपोर्ट भेजा और सत्रह एक को फिर जाकर बाय हैंड रिपोर्ट दी। उसकी चौकसी दो तीन महीने के बाद में एक महाले करके आए, उन्होंने ये किया और चले गए। अठारह तारीख को अभी चार महीने के बाद में अठारह तारीख को मेरे को थानेदार साहब ने बुलाए और एक कागज़ दे दिए। मैंने साहब को बताया, साहब चार पाँच दिन पहले वो लोग और मेरे घर पर आए थे और उनके साथ में कोई सावन बाबा था, प्रणय बल्कि वगैरह और कौन कौन थे पता नहीं साहब। दरवाज़ा खींच खाच ठोक ठाक कर रहे थे। तो थानेदार साहब बोले, नहीं, वो आ ही नहीं सकते। और अगर इसके बाद अगर वो आए तो तुम उनका वीडियो बनाओ, फ़ोटो नि, करो, निकालो, उसके बाद बताओ। मेरे को 2020 से तकलीफ़ है, जब से मैंने प्रणय बल्कि को पैसे वगैरह दिए हैं और प्रणय बल्कि का जो पिताजी है वो मेरे इसमें दरबार में ट्रस्टी है और ये लड़के का और बाकी लोगों का इनका, मेरा दरबार, मेरी खेती हड़पने का इनका चक्कर है और ये बार बार आकर मेरे को मार ठोक झगड़े और पैसे वैसे के लिए तकलीफ़ देते हैं। मैंने इसकी बार बार सूचना पुलिस में दी, लेकिन पुलिस वाले उन्हें कोई एक्शन लेते नहीं, कोई उन पर कार्रवाई करते नहीं। अभी तक छः सात बार कभी चाकू से, कभी राड़ से और हर बार के झगड़े में ये रेणुका बल्कि हमेशा रहती है, विनोद बल्कि, रेणुका बल्कि और एक रविंद्र बोबड़े और और बाकी के और जो लोग हैं उनको नहीं पहचानती मैं। और इस टाइम सावन बाबा ये लोग, मैं बोलती, मैंने जब वो कागज़ अपने इस वकील को बताया, वकील बोला कि ये रिपोर्ट बराबर नहीं है। फिर मैंने बाकी इसका डबल से रिपोर्ट अभी एसपी साहब को दी है। मैं तमाम पत्रकारों से, एसपी साहब से विनती करती हूँ, मेरे पे जो बार बार अन्याय हो रहा है, मुझे न्याय मिलना चाहिए। मेरे को घर से रहना निकलना मुश्किल हो गया है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।